अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के कुछ ज़रूरी और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। सबसे पहली अपडेट जो दी गई है वो अभी फ्लाइट को लेकर है। सऊदी अरब में जो यात्री हैं उनकी संख्या में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि देखी गई है। मतलब 30 मिलियन लोग देश सऊदी और अन्य देश से यहाँ पर सफ़र करने के लिए अभी सफ़र कर रहे हैं, मतलब केवल अंतर्राष्ट्रीय सेवा प्रदान करते हैं। इसके साथ हम आपको बता दें कि सऊदी अरब के अंदर जो घरेलू सुधार है उसमें काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन देखा गया है, मतलब 90% के करीब है और 100% जल्द पहुंच जाने की उम्मीद है। सऊदी में रियाद, जद्दा, मतलब 2-3 एयरपोर्ट हैं वहां पर अब यहां पर जो अंतर्राष्ट्रीय उड़ान है वो भी स्टार्ट की जाएंगी। तो ये एक बहुत ही अच्छी अपडेट है क्योंकि जैसे ही घरेलू उड़ान 100% की जाएगी उसके बाद जो भी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान है उसको भी 100% होने की उम्मीद बताई गई है। तो ये एक बहुत ही अच्छी अपडेट मान सकते हो। जहां पर एयरपोर्ट बताए गए हैं रियाद, जद्दा, दम्माम, यहां से अंतर्राष्ट्रीय सेवाएं संचालित करने की योजना सऊदी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान के लिए बनाया जा रहा है। दोस्तों अगली अपडेट सऊदी के गृह मंत्रालय की तरफ से यहाँ पर कहा गया है कि अगर आप होटल क्वारंटाइन की श्रेणी में आते हो तो आपको होटल क्वारंटाइन में रहना होगा। इसके साथ जो कोरोना वैक्सीन है जिनको नहीं दी गई है उसे हाउस आइसोलेशन के अधीन किया जाएगा, मतलब हाउस आइसोलेशन में रखा जाएगा। यहाँ पर पूरी तरह से ये मान के चलिए कि अगर आप स्वास्थ्य मंत्रालय के निर्देश के अनुसार सऊदी अरब में आते हो तो 48 घंटे के अंदर आपको कोरोना टेस्ट किया जाएगा। कोरोना टेस्ट नेगेटिव आने पर होम आइसोलेशन के जो भी अवधि है उसको समाप्त कर दिया जाएगा। यहाँ पर अगर छूट की बात करें तो सिर्फ 18 साल से कम उम्र के लोगों को छूट दिया गया है। 8 साल के उम्र के लोगों के लिए बताया गया है। बाकी 48 घंटे बाद होम आइसोलेशन पर लगा जो प्रतिबंध है उनको हटा दिया जाएगा। गृह मंत्रालय के आय की तरफ से कहा गया है कि अगर कोई भी नियम का उल्लंघन करता है तो उसको तुरंत दंडित किया जाएगा और जो भी एसओपी है उसका सभी लोगों को पालन करना चाहिए, कोई भी लापरवाही नहीं बरतना चाहिए।